गर्मियों का मौसम आ गया है, मार्केट में बहुत ज़्यादा कटहल आ गए हैं और मुझे कटहल की सब्ज़ी और कटहल के कोफ्ते बहुत ज़्यादा पसंद है। आज मैं आपके साथ शेयर करूँगी कटहल के कोफ्ते की recipe. चलो recipe स्टार्ट करते हैं। Recipe शुरू करने से पहले अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, मेरी वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। कोफ्ते बनाने के लिए मैंने यहाँ पर एक किलो कटहल लिया है। सबसे पहले हम इसकी कटिंग कर देते हैं। कटिंग करने से पहले मैंने हाथों को, चाकू को और चॉपिंग बोर्ड को अच्छे से ऑयल से ग्रीस कर दिया है। बहुत सारे लोग पेपर के ऊपर रखकर कटहल की कटिंग करते हैं। उससे अच्छा आप चॉपिंग बोर्ड के ऊपर रखकर ही इसकी कटिंग करें, क्योंकि न्यूज़पेपर पूरा कटहल पर चिपक जाता है। और इस तरीके से हम इसके टुकड़े टुकड़े कर लेते हैं। अब हम इसका छिलका निकाल देते हैं इस तरीके से कट करके। कटहल को काटना थोड़ा सा मुश्किल है, लेकिन इतना ज़्यादा भी नहीं है। फिर हम इसका बीच का जो ये हिस्सा है इसको भी निकाल देते हैं। सेम इसी तरीके से हमें पूरा कटहल का छिलका निकाल लेना है और फिर उसके बाद हम इसको छोटे-छोटे टुकड़ों में कट कर लेते हैं। और यहाँ पर मैंने इसको छोटे-छोटे टुकड़ों में कट कर दिया है। हमें इसके ज़्यादा बड़े पीस नहीं रखने हैं क्योंकि हमें इसको बॉईल करना है। और हाथों को भी मैंने अच्छे से साफ़ कर दिया है। हाथ को आप पानी से धोने से पहले टिश्यू पेपर से साफ़ करते हाथ बहुत अच्छे से साफ़ हो जाते हैं। सबसे पहले हम कटहल को बॉईल कर लेते हैं। यहाँ पर मैंने कटहल को बॉईल करने के लिए प्रेशर कुकर लिया है और कटहल को हम इसमें डाल देते हैं। फिर हम इसमें डाल रहे हैं पानी। यहाँ पर मैं इसमें लगभग तीन से चार गिलास पानी डाल रही हूँ। पानी आप अपने हिसाब से डालिए। यहाँ पर हमें प्रेशर कुकर में कुछ भी ऐड नहीं करना है। ढक्कन बंद करके लगभग दो सीटी आने तक हम इसे मीडियम हाई फ्लेम पे बॉईल करेंगे। कटहल अच्छे से बॉईल हो गया है। इसको मैंने एक छलनी में निकाल दिया है, जिससे कि इसका पूरा पानी अच्छे से निकल जाए। और ये देख लीजिए, बहुत अच्छे से ये बॉईल हो गया है। और अब हम इसमें डालने के लिए मसाला तैयार करते हैं। सबसे पहले मैंने यहाँ पर एक मिक्सी का जार ले लिया है। इसमें डाल रही हूँ मैं यहाँ पर खूब सारी लहसुन की कलियाँ। आप यहाँ पर इसमें अदरक भी डाल दीजिए, मेरे पास अभी अदरक नहीं है तो मैं इसमें नहीं डाल रही हूँ। इसके साथ ही मैं यहाँ पर तीन हरी मिर्ची डाल रही हूँ। अगर आपको पसंद नहीं है तो आप स्किप कर सकते हैं। इसको हम अच्छे से पीस लेते हैं। यहाँ पर मैंने एक बड़ा बर्तन ले लिया है। अब हम कटहल को इसमें डाल देते हैं। इससे सारा पानी निकल गया है, आप देख लीजिए। और अब हम इसको अच्छे से मैश कर देते हैं। मैं इसको पोटैटो मैशर की सहायता से मैश कर रही हूँ। आप चाहे तो हाथों से भी कर सकते हैं।
अगर आपने कटहल को अच्छे से बॉईल किया है तो मैश करने में कोई भी दिक्कत नहीं होगी और ये ज़्यादा पतला नहीं होता है थोड़ा थोड़ा इसमें रेसे रहते हैं। यहाँ पर मैंने इसको मैश कर दिया है और इसमें थोड़ा बहुत रेसे रह गए हैं। ये खाने में जब मुँह में आते हैं तो बहुत ज़्यादा टेस्टी लगते हैं। इसमें मैंने डाल दिया है डेढ़ चम्मच नमक। नमक आप टेस्ट के अकॉर्डिंग ही डालें। साथ में मैंने धनिया पाउडर डाल दिया है एक चम्मच, आधा चम्मच हल्दी पाउडर और एक चम्मच मैंने इसमें लाल मिर्च पाउडर का डाल दिया है। इसके साथ ही इसमें मैं डाल रही हूँ एक चम्मच जीरा। आप जीरा पाउडर भी डाल सकते हैं। साथ में मैंने एक चम्मच गरम मसाला और इसमें डाल रही हूँ मैं ये कसूरी मेथी। कसूरी मेथी को आप यहाँ पर क्रश करके डालिए और अगर आप गरम मसाला नहीं डालना चाहते हैं तो आप उसको स्किप कर सकते हैं। इसके साथ ही हम इसमें डाल देते हैं तीन बड़े चम्मच बेसन के। आप इसमें बहुत ज़्यादा बेसन मत डालिए, नहीं तो इसका टेस्ट ख़राब हो जाएगा। फिर हम इसमें डालेंगे एक चम्मच लहसुन और मिर्ची का पेस्ट, जो कि हमने पहले से बना के तैयार किया था। अब हमें यहाँ पर इसमें बिल्कुल भी पानी नहीं डालना है और अब हमें इसको हाथों से अच्छे से मिला देना है। मिलाने के बाद हमें इसको गोल गोल लड्डू की तरह इस तरीके से बनाना है। और ये बॉल आप अपने हिसाब से बड़ी या छोटी कर सकते हैं। मैं यहाँ पर इनको मीडियम साइज़ की बना रही हूँ। तो यहाँ पर मैंने इनको बना के कुछ तैयार कर दिया है। यहाँ पर मैंने ऑयल को अच्छे से गर्म कर दिया है। गैस का फ्लेम मैंने मीडियम कर दिया है। अब हमने कटहल की जो बॉल बनाई थी, इसको हम इसमें डाल देते हैं। एक बार में कढ़ाई में जितनी भी बॉल आ रही हैं, आप इनको डाल दीजिए और फिर थोड़ा देर होने पर आप इनको धीरे धीरे पलट दीजिए। और ध्यान रखें कि गैस का फ्लेम हमें यहाँ पर मीडियम रखना है। हाई फ्लेम मत कीजिए, नहीं तो ये बाहर से जल जाएँगे और अंदर से पूरे कच्चे रह जाएँगे। और हमें इनको बार बार उलटते पलटते रहना है, जिससे कि ये दोनों साइड से अच्छे से पक जाए। बहुत सारे लोग क्या करते हैं कि इनको दो बार फ्राई करते हैं। हम इनको एक ही बार में फ्राई कर रहे हैं और ये अच्छे से फ्राई हो गए हैं। इनका कलर भी देखिए बहुत अच्छा आ गया है। तो हम इनको छान के एक प्लेट में निकाल देते हैं। और आप देख लीजिए कितने अच्छे से ये फ्राई हो गए हैं। सेम इसी तरीके से हम और कोफ्ते भी फ्राई कर लेते हैं। तो यहाँ पर हमने कोफ्तों को फ्राई कर दिया है। तो मैं आपको तोड़ के दिखाती हूँ। ये देख लीजिए, अंदर से भी बहुत अच्छे से ये पक गए हैं और बहुत ज़्यादा सॉफ्ट बने हैं।
कटहल को हमने अच्छे से फ्राई कर दिया है तो अब हम इसके लिए मसाला तैयार करते हैं। मिक्सी के जार में मैं यहाँ पर तीन प्याज डाल रही हूँ, इसके साथ ही मैं चार लौंग डाल रही हूँ। साथ में मैं यहाँ पर तीन छोटे, तीन चार छोटे टुकड़े दालचीनी के डाल रही हूँ। अब हम इसका एक बारीक पेस्ट बना के तैयार कर लेते हैं। इसके बाद हम यहाँ पर दो टमाटर का भी पेस्ट बना के तैयार करते हैं। कढ़ाई में मैंने डाल दिया है दो बड़े चम्मच तेल। फिर इसमें मैं डाल रही हूँ आधा चम्मच जीरा। जीरा अच्छे से चटक गया है। अब हम इसमें डाल रहे हैं प्याज, जो कि हमने पेस्ट बना के तैयार किया है। साथ में हमने पहले जो लहसुन और मिर्ची का पेस्ट बना के रखा था, इसको भी हम एक चम्मच डाल देते हैं। अब हम मसाले को मीडियम फ्लेम पर अच्छे से फ्राई कर देते हैं। मसाला फ्राई हो गया है, अब हम इसमें टमाटर का पेस्ट भी डाल देते हैं। अब हम इसमें ऐड करेंगे मसाले। यहाँ पर मैं डाल रही हूँ एक चम्मच मिर्च पाउडर। टेस्ट के अकॉर्डिंग मैं इसमें नमक डाल रही हूँ। नमक हमने पहले भी डाला है, मसाले हमने थोड़ा बहुत पहले भी डाले हैं। साथ में यहाँ पर डेढ़ चम्मच मैं धनिया पाउडर डाल रही हूँ। एक चम्मच डाल रही हूँ मैं इसमें हल्दी पाउडर। इसके साथ ही काली मिर्च का पाउडर भी मैं इसमें डाल रही हूँ। इन सभी को हमें बहुत अच्छे तरीके से मिला देना है। अब हमें टमाटर को मसालों के साथ अच्छे से पकाना है। गैस का फ्लेम हमें यहाँ पर मीडियम रखना है। मसाले अच्छे से पकेंगे तो सब्ज़ी में टेस्ट भी बहुत अच्छा आएगा। तो यहाँ पर आप देख लीजिए बहुत अच्छे से ये पक गए हैं, इसका कलर भी चेंज हो गया है। अब हम इसमें डाल रहे हैं पानी। इसमें मैं यहाँ पर थोड़ा गर्म पानी डाल रही हूँ और हमें पानी यहाँ पर थोड़ा ज़्यादा डालना है क्योंकि कोफ्ते बहुत ज़्यादा पानी सोख लेते हैं। पानी डालने के बाद हमें मसालों को एक बार बहुत अच्छे से मिला देना है और अब हम इसमें ये कटहल के जो कोफ्ते बना के तैयार किए थे इसमें डाल देते हैं। और ये देख लीजिए कितने सॉफ्ट बने हुए हैं। आप चाहें तो इनको चाय के साथ भी खा सकते हैं। तो इनको हम फिर इसमें डाल देते हैं। अब हम करछी की सहायता से इसको धीरे धीरे से मिला देते हैं। फिर हम इसको ढक कर लगभग तीन मिनट तक मीडियम फ्लेम पे पकाएँगे। तीन मिनट हो गए हैं और हमारे जो कटहल के कोफ्ते हैं वो बनके तैयार हो गए हैं। गैस को मैंने यहाँ पर बंद कर दिया है और बहुत अच्छी खुशबू आ रही है। इसमें मैंने डाल दिया है हरा धनिया। अगर आपको इसमें ग्रेवी थोड़ा कम लग रही है तो आप इसी टाइम पर इसमें थोड़ा सा गर्म पानी ऐड कर सकते हैं। लेकिन हमारी ग्रेवी यहाँ पर परफेक्ट है तो हमें यहाँ पर पानी ऐड करने की ज़रूरत नहीं है। इसे आप गरम-गरम रोटी या चावल के साथ सर्व कर सकते हैं। बहुत अच्छे लग रहे हैं, बहुत अच्छी खुशबू आ रही है और बनने में ज़्यादा मेहनत नहीं है, बहुत जल्दी बन जाते हैं। और ये देख लीजिए प्लेट में कितने अच्छे लग रहे हैं। अगर आपको ये recipe अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और मुझे कमेंट करके बताएँ आपको recipe कैसी लगी है।